नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है 21 जनवरी और अब शुरू करने जा रहे हैं अपन लोग मॉर्निंग शिफ्ट के जितने भी MP Police Constable के क्वेश्चन आए थे उनका पेपर एनालिसिस। तो सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा जो भी हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, इस video को लाइक भी करिएगा। और एक और रिक्वेस्ट है आपसे, मैंने जो एक नया वीडियो एक बनाया है साइंस का 1800 क्वेश्चन का लगभग जो कंपाइलेशन है वो मध्य प्रदेश के पीईबी के एग्ज़ाम में व्यापम में जो पिछले 10 साल में जितने भी क्वेश्चन आए हैं सबका पूरा एक मिक्स करके जितना भी साइंस का क्वेश्चन रहे सारा एक कंपाइल वीडियो उसको बना रखा है। आप सबसे रिक्वेस्ट है किसी भी पेपर की तैयारी करिए, चाहे पुलिस की करिए चाहे कुछ भी करिए, आप उस वीडियो को एक बार एटलीस्ट देख के ज़रूर जाइए ताकि आपको सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिल सके उसका। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो आज के क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट टाइप से आए थे। सबसे पहले शुरू करते हैं, जहांगीर महल कहाँ पर है? जहांगीर महल है ओरछा में। ओरछा कहाँ पर है? निवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में, याद रखिएगा इसको। नेक्स्ट आता है वह विज्ञान जिसका संबंध जीवधारियों के अध्ययन से होता है, इसको क्या कहते हैं? जीव विज्ञान। देखिए क्वेश्चन बताया गया था कि लेंदी है, क्वेश्चन कुछ भी आ रहा है, बहुत खतरनाक टाइप से दिख रहा है, लेकिन जो उनका आंसर है इतना ईजी है, अगर थोड़ा सा भी दिमाग लगाएगा कोई भी आसानी से आंसर बन रहे हैं। नेक्स्ट है गिन्नौरगढ़ का किला किसने बनवाया था? ये बनवाया था उदय वर्मन ने। इसके बाद जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय कहाँ है? ये है जबलपुर में। और मध्य मध्य भारत के महिला हॉकी एसोसिएशन, महिला हॉकी एसोसिएशन मध्य प्रदेश में, यहाँ पर ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में है। तो इस तरीके से और क्वेश्चन आ रहे थे, जैसे कि फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? शैवालों का। ये सारे क्वेश्चन मेरे उस वीडियो में आपको फंसेंगे, आप देखिएगा ज़रूर उस वीडियो को, जिसमें 1800 क्वेश्चन कंपाइलेशन। मैं लिंक इस आ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, आप प्लीज़ एक बार एटलीस्ट उस वीडियो को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जून जूल जून निम जूल निम्नलिखित में से किसकी इकाई है? यह है ऊर्जा की इकाई। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश की जलवायु उष्णकटिबंधीय है। उसके बाद मध्य प्रदेश में औद्योगिक विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? 1965 में। ये कई पेपरों में ये क्वेश्चन भी रिपीट हो चुका है। मात्रक, जो भी मात्रक हैं उन सब के अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब से लागू हुई? 1971 से लागू हुई। अभी रिसेंटली अभी कुछ जो वेट है, वेट का कैलकुलेशन थोड़ा सा चेंज किया गया है। 2-3 साल पहले उसका कुछ आ रहा था, फ्रांस में जो है इसका एक सम्मेलन हुआ था। खैर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। चांदनी ताप विद्युत गृह की स्थापना कब हुई थी और कहाँ पर हुई थी? एक्चुअली ये बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट में हुई थी, 1950 के लगभग हुई थी कुछ, ये यहाँ 50 या 53 पे। क्या है वहाँ पर नेपानगर पे ही न्यूज़ प्रिंटिंग प्रेस स्थापित करना था और उस प्रिंटिंग प्रेस के लिए ही जो है मतलब इसको निर्माण किया गया था, क्योंकि उस समय लाइट अगर चली जाएगी तो फिर प्रिंटिंग प्रेस नहीं चल पाएगा, इसलिए ताप विद्युत गृह की स्थापना की गई थी।
चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। चमगादड़ अंधेरे में उड़ते हैं क्योंकि चमगादड़ एक अल्ट्रासोनिक वेव छोड़ते हैं, ये इसका क्वेश्चन था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश राज्य बीज एवं फार्म विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी 17 नवंबर 1980 को। बर्फ़ में स्केटिंग करना क्या चीज़ का प्रदर्शन करता है? कि ये प्रदर्शित करता है दाब बढ़ने पे जब बर्फ़ का जो गलनांक है वो घट जाता है। कल्पतरु योजना किसके लिए चलाई गई थी? कल्पतरु योजना जो बीपीएल परिवार हैं, बीपीएल परिवार में जो लघु और सीमांत किसान हैं उनके लिए चलाई गई थी। नेक्स्ट है, स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु, जबकि वायु क्या है? वायु एक मिश्रण है, कई सारी चीज़ों का मिश्रण है, कई सारे एटमॉस्फेरिक गैस है और धूल के कण हैं, बहुत सारी चीज़ें आती हैं, उन सब का एक मिश्रण होता है वायु। और फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन, पर्यावरण का जो अध्ययन करते हैं अपन जीव विज्ञान में, ये पर्यावरण किस चीज़ की शाखा है? पर्यावरण पारिस्थितिकी की शाखा है, याद रखिएगा ये चीज़ भी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, माखनलाल चतुर्वेदी की जन्मस्थली कहाँ पर थी? ये थी होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में। माखनलाल चतुर्वेदी की जन्मस्थली होशंगाबाद। आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है इनकी कर्मस्थली कहाँ से रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फूलों का सर्वाधिक संवर्धन के विज्ञान को क्या कहा जाता है? ये कहा जाता है फ्लोरिकल्चर। तो आज के लिए इतना ही था। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करें और जो मैंने साइंस का वीडियो डाला है उसको भी ज़रूर देखें। तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखिए।